महराश नौन इर्मार्ण सेना के अधिश राज ठाकरे का आयुध्या दौरा फिलहाल स्थागित हो गया है राज ठाकरे ने खुद इस बात की जानकारे ट्विटर पर दी उन्होंने लिखा कि आयुध्या का दौरा स्थागित कर दिया गया है 22 मई को पुर्णे में होने वाली रैली के बाद इस पर फैसला लिया जाएगा बताया जा रहा है कि राज ठाकरे ने ये फैसला स्वास्त कारणों की वज़े से लिया है मीडिया रेपॉर्ट्स के मطابक राज ठाकरे के पैर में चोट लगी है और इसकी सर्जरी होने की संभावना है जानकारी के मताबक राज ठाकरे दौरे की आधिकारिक जानकारी डौक्टर से सलाह लेने के बाद ही देंगे बता दे कि मंसे अध्यक्ष राज ठाकरे पांच जून को आयोध्या जाने वाले थे उनके आयोध्या धोरे को लेकर बीजे पीसांसद ब्रिज भूशन सिंग ने विरोध किया था उन्होंने कहा था कि राज ठाकरे को उत्तर भारतिय जनता से माफी मागनी चाहिए उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि राज ठाकरे ने अपने भाशनों में पहले भी उत्तर भारतिय जनता का अपमान किया है जिसके बाद मंसे प्रमुख के आयोध्या दोरे को लेकर काफी विवाद भी हुआ था अब ये दोरा कुछ समय के लिए स्थागित किया गया है